सभी भाइयों को राम राम। दोस्तों, Knowledge of Defence चैनल के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, 10 सितंबर बिल्कुल नज़दीक आ चुका है, आपका एग्जाम नज़दीक आ चुका है। पूरी वीडियो को बहुत ही ध्यान से सुनना है। सारी की सारी वीडियो जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये वीडियो जो है वो आपके बाद रामबाण साबित होगी आप लोगों के लिए। तो पूरी वीडियो ध्यान से सुनना है। आज हौसलों के बुलंद बढ़ने के लिए आपके लिए मोटिवेशन जो कोड है वो अकेले चलने का साहस रखो जनाब, अकेले चलने का साहस रखो जनाब, अकेले चलने का साहस रखो जनाब, कामयाबी एक दिन आपके कदमों में होगी। कामयाबी जो है वो एक दिन क्या होगी, आपके कदमों में होगी। आज का पहला क्वेश्चन जो है वो आपके लिए, जी ट्वेंटी क्या है? जी ट्वेंटी जो है वो क्या है, आपको बताना है। जी ट्वेंटी जो है वो क्या है। तो जी ट्वेंटी जो है दोस्तों, जी ट्वेंटी का साल 1999 में जो है वो गठन हुआ था। इसको ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, ट्वेंटी है, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी भी कहा जाता है। यह यूरोपियन यूनियन है और 19 देशों का एक अनौपचारिक समूह है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में इसके नेता हर साल जुटते हैं और वैश्विक अर्थव्यवस्था को बढ़ाने पे क्या करते हैं, चर्चा करते हैं। इसकी फॉर्मेशन की स्थापना जो हुई थी वो 26 सितंबर 1999 को हुई थी और इसका जो 2023 का शिखर सम्मेलन है वो 9 सितंबर को शुरू हो रहा है। 9 सितंबर को शुरू हो रहा है और भारत इसकी मेजबानी कर रहा है। 9 सितंबर को शुरू होगा और 9 और 10 सितंबर को दो दिन ये शिखर सम्मेलन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, वर्ष 2022 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो दोस्तों, वर्ष 2022 में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन जो हुआ था वो इंडोनेशिया में हुआ था। एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन 2024 में कहाँ होगा? तो दोस्तों, जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन 2024 में जो होगा वो ब्राजील में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि 2023 जी ट्वेंटी की थीम क्या है? तो 2023 जी ट्वेंटी की जो थीम है, जो थीम है वो वसुधैव कुटुंबकम है, यानी कि एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य। जी ट्वेंटी की क्या है, थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से माना जाता है? तो एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसएससी जीडी के अंदर आया हुआ है।
आर्मी के अंदर आया हुआ है, तो इस प्रश्न को आप अच्छे से याद रखना। भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध जो प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से माना जाता है, तो आपको सही आंसर जो करना है वो भरत चक्रवर्ती करना है। सारे के सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं दोस्तों, ब्रह्मास्त्र है ये वीडियो आप लोगों के लिए। अगर ये वीडियो जो नहीं सुनेगा अपने आप में बहुत पश्चाताप करेगा। एग्जाम हॉल के अंदर आपको सारे के सारे क्वेश्चन हूबहू देखने को मिलेंगे, तो इसलिए इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से सुनना है और बार बार रिपीट करना है दोस्तों। काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है, ब्रह्मास्त्र का इस्तेमाल किया है। एशिया खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो वो थी कमलजीत संधू। इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन नंबर सात है दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो वो थी फातिमा बीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन था? तो अगर प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री पूछा जाता है तो आपको राकेश शर्मा बताना है। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री पूछा जाता है तो राकेश शर्मा। भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है दोस्तों, अगर पूछा जाता है तो वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पे सिक्किम जो है वो सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम की दृष्टि से आपको याद रखना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम वायसराय जो है वो कौन थे? तो भारत के प्रथम वायसराय जो थे वो लॉर्ड कैनिंग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की केंद्र सरकार की प्रथम मंत्री कौन थी? प्रथम महिला मंत्री कौन थी पूछ रहा है, तो वो थी राजकुमारी अमृता कौर। कौन थी? राजकुमारी अमृता कौर केंद्र सरकार की प्रथम महिला मंत्री थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, श्रीमती सुचेता कृपलानी जो थी वो भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी। और भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कहाँ की बनी थी ये? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की बनी थी। और इनका संबंध स्वतंत्रता सेनानी और राजनीतिक से भी था। तो एग्जाम की दृष्टि से सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, हर क्वेश्चन को आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, भारत की लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो भारत की लोकसभा के जो प्रथम अध्यक्ष थे, काफी एग्जामों में आया हुआ क्वेश्चन है, आरपीएससी के अंदर आया हुआ है, आरपीएससी के अंदर आया हुआ है, एसएससी के अंदर आया हुआ है और नर्सिंग स्टैंड के अंदर आया हुआ है। तो आपको याद रखना है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष जो थे वो जीवी मावलकर थे और वर्तमान में जो हैं वो ओम बिरला जी हैं। कौन हैं? ओम बिरला हैं। और ओम बिरला का संबंध जो है वो कोटा विधानसभा, कोटा से सांसद हैं ये, कोटा से एमपी हैं ये ओम बिरला जी जो हैं वो, और वर्तमान में क्या है ये लोकसभा अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? तो इनका संबंध मिताली राज से है। फर्स्ट ग्रेड टीचर के अंदर ये क्वेश्चन आ चुका है और एसएससी जीडी के अंदर ये क्वेश्चन आ चुका है और अभी नेक्स्ट में आर्मी जीडी के अंदर छपेगा दोस्तों, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्ति प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश जो रह चुके हैं वो डॉक्टर नागेंद्र सिंह हैं और ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में आ चुका है और अब की बार भी टपकने की पूरी पूरी संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो दोस्तों, प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? तो प्रथम महिला अगर लोकसभा अध्यक्ष पूछी जाती है आपको तो करेक्ट आंसर जो करना है आपको मीरा कुमार करना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो भौतिक में नोबेल पुरस्कार पाने वाले जो प्रथम भारतीय थे वो सीवी रमन थे और इनको जो नोबेल पुरस्कार मिला था दोस्तों वो 1930 में मिला था। और साहित्य के क्षेत्र में अगर पूछा जाता है और पहला अगर पूछा जाता है प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता, इनको साहित्य के क्षेत्र में मिला था और 1913 में मिला था और ये मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को। साहित्य के क्षेत्र में मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था और रविंद्रनाथ टैगोर ने गीतांजलि पुस्तक लिखी थी और इन्होंने 1910 में गीतांजलि पुस्तक लिखी थी दोस्तों और इनको 1913 में नोबेल पुरस्कार मिला और प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता थे रविंद्रनाथ टैगोर। दूसरी बात दोस्तों, रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव कहा गया है और बंगाली के फेमस कवि थे। जो स्थान बंगाली भाषा में रविंद्रनाथ टैगोर का है वही स्थान हिंदी साहित्य के अंदर तुलसीदास जी का है और अंग्रेजी साहित्य के अंदर विलियम शेक्सपियर का है। एक ही क्वेश्चन में आपको काफी सारे क्वेश्चन बता दिए गए हैं दोस्तों, एग्जाम की दृष्टि से सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखना है। चिकित्सा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो अगर चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति अगर आपको पूछा जाता है तो डॉक्टर हर-, हरगोविंद खुराना का नाम आपको याद रखना है। कौन? Doctor Hargobind Khorana. Next question है दोस्तों, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ये थे अमर्त्य सेन। और ये क्वेश्चन जो है वो एसएससी जीडी के अंदर आया हुआ है दोस्तों, और दिल्ली पुलिस के अंदर जो है ये क्वेश्चन आया हुआ है।
और आर्मी के अंदर अब आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, भारत रत्न प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो भारत रत्न प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला जो थी वो श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों, आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 21 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में सबसे अधिक कहां पर सौर ऊर्जा उत्पादन होता है? तो भारत में सबसे अधिक सौर ऊर्जा का उत्पादन होता है वो राजस्थान में होता है। राजस्थान में सौर ऊर्जा के कई सारे थर्मल पावर प्लांट लगाए गए हैं दोस्तों, जो कि सूरतगढ़ में भी है। भारत में पवन ऊर्जा का सबसे अधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? अगर पवन ऊर्जा की चर्चा की जाती है दोस्तों तो तमिलनाडु राज्य जो है वो पवन ऊर्जा का सबसे अधिक उत्पादक राज्य है। और अगर सौर ऊर्जा का पूछा जाता है तो दोस्तों राजस्थान है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों वो 23 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय सिनेमा के जनक कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। भारतीय सिनेमा के जनक जो कहे जाते हैं दादा साहेब फाल्के को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, प्रतिवर्ष भारत का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? तो दोस्तों प्रतिवर्ष भारत का सबसे बड़ा पशु मेला जो है वो सोनपुर के अंदर लगता है। और ये जो क्वेश्चन है जे आर टी जेसीओज के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, आर्मी के अंदर आया हुआ है, आर टी जेसीओ और कैटरिंग जेसीओज के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से, आपको याद रखना है। आप सिर्फ क्या कर रहे हो कि राम सिंह यादव की जो बुक है उसके पीछे पड़े हुए हो दोस्तों। राम सिंह यादव की बुक में सिलेबस काफी हद तक चेंज हो चुका है, काफी हद तक उसमें आता है एग्जाम के अंदर, लेकिन दोस्तों 40 से 45% जो सिलेबस है वो आपको अदरवाइज से भी देखने को मिलेगा, करंट अफेयर से भी आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए आपको एग्जाम हॉल में दिक्कत ना आए, इसलिए मैं वीडियो लेकर आया हूं। और ये वीडियो जो है आपके लिए रामबाण साबित होने वाली है। अगर ये पूरी वीडियो आप ध्यान से सुनोगे तो आपको 4 से 5 नंबर का इजाफा आपको देखने को मिलेगा। ग्लोबल कर्क रेखा भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो ग्लोब कर्क रेखा भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है दोस्तों? जो ग्लोब पर कर्क रेखा है भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो 8 राज्यों से होकर गुजरती है, आपको याद रखना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका 26 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है आपको बताना है। तो भारत का जो सबसे बड़ा जिला है दोस्तों वो गुजरात का कच्छ जिला है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो आपको याद रखना है गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है दोस्तों? तो मैं आशा करता हूं आप सभी को इस क्वेश्चन का आंसर आ रहा होगा, लेकिन कई ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो बिल्कुल अनभिज्ञ हैं। तो वो है गंगा नदी, राष्ट्रीय नदी है। और गंगा नदी का जो दूसरा नाम है दोस्तों, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, वो है गंगा नदी का दूसरा नाम जो है वो भागीरथी नदी है। क्या है?
भागीरथी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मिजोरम की राजधानी क्या है? काफी बार एग्जाम में आया हुआ है, नर्सिंग स्टैंड में भी आया है और टीडीएन के अंदर भी आया है और जीडी के अंदर भी आया हुआ है। तो दोस्तों याद रखना, अगर मिजोरम की राजधानी पूछी जाती है तो है आइजोल। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, हाल ही में राजस्थान के किस जिले में लिथियम के भंडार मिले हैं? तो वो मिले हैं नागौर के डेगाना जिले में लिथियम का भंडार मिला है और वहां पर रेवत की डोगरी है और ये 80% विश्व का यहाँ पे भंडार मिलने की जो, जो उम्मीद लगाई जा रही है दोस्तों। और अभी अभी चाइना से जो ले रहे हैं हम लिथियम, उसके बजाय हमें यहीं से पूर्ति हो जाएगी और बहुत ज़्यादा यहाँ से लिथियम के भंडार मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, वह काल्पनिक रेखा कौन सी है जो भारत को दो भागों में विभाजित करती है? ये एग्जाम जो है, एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और लगभग एग्जामों के अंदर ये क्वेश्चन बार बार टपकता है, तो इसको स्टार लगा लेना है। बार बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, वह काल्पनिक रेखा कौन सी है जो भारत को दो भागों में विभाजित करती है दोस्तों? तो कर्क रेखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों भगवान बुद्ध का जो जन्म है वो लुम्बिनी जो नेपाल में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का मानक समय यानी कि ग्रीनविच रेखा से कितने घंटा आगे है? तो दोस्तों पाँच घंटा तीस मिनट जो है वो आगे है। और भारत का मानक समय जो है वो इलाहाबाद से लिया गया है। अगर भारत का मानक समय पूछा जाता है तो इलाहाबाद से लिया गया है दोस्तों, और साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों वो है भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया है? ये साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर को आधार बनाया गया है जो कि इलाहाबाद नैनी से होकर गुजरती है। एग्जाम की दृष्टि से दोनों ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ पर अवस्थित है? काफी बार एग्जाम में आया है, बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों छत्तीस नंबर का, अंतरिक्ष में पहुंचने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन था? अगर विश्व का पूछा जाता है तो दोस्तों आपको यूरी गागरिन का नाम बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर उतरने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन था? तो चंद्रमा पर उतरने वाला विश्व का जो प्रथम व्यक्ति था वो नील आर्मस्ट्रांग था दोस्तों, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो श्रीलंका की थी दोस्तों, श्री माओ भंडार के थी। और एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम के अंदर टपकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजारीबाग नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और army GD nursing stand clerk बार बार टपकता है दोस्तों, और अब की बार भी छपेगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आप देखोगे नहीं और बार बार टपकने वाले जो क्वेश्चन हैं उनमें से 20 से 30 परसेंट जो क्वेश्चन हैं वो उन्हीं में से टपकाए जाते हैं दोस्तों, क्योंकि आप लोग सोचते हुए तो पीछे आया हुआ क्या आएगा, लेकिन उन्हीं में से क्या है कि एग्जाम एग्जामिनर क्वेश्चन डाल देता है, क्यों? कि ताकि क्या है कि स्टूडेंट्स पास मार्किंग जो नंबर है वो निकाल सकें। तो झारखंड में है और ये वन्य जीव अभ्यारण्य है हजारीबाग नेशनल पार्क जो है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चुनाव आयोग का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? और चुनाव आयोग का जो मुख्यालय है दोस्तों दिल्ली में है और दिल्ली देश की राजधानी है। भारत का पहला नाभिकीय शक्ति स्टेशन कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो वो तारापुर में है। भारत का पहला नाभिकीय शक्ति स्टेशन पूछा जाता है तो तारापुर में है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम के अंदर आया हुआ है, संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों संतोष ट्रॉफी का जो संबंध है वो फुटबॉल से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए 43 नंबर का क्वेश्चन है और ये साइंस का क्वेश्चन है। शक्ति की इकाई है, तो शक्ति की इकाई जो होती है दोस्तों वो जूल है, काफी बार एग्जाम में आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपके लिए, एक किरण की खोज किसने की थी? एक्स किरण की खोज पूछ रहा है किसने की थी? एक्स किरण की खोज किसने की थी? तो रोटजन ने की थी दोस्तों। चेहरे में कितनी हड्डियां होती हैं? स्टार लगा लेना, आएगा एग्जाम के अंदर। चेहरे में चौदह हड्डियां होती हैं दोस्तों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत मानव त्वचा का अध्ययन किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखना, छपेगा। तो विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत मानव त्वचा का अध्ययन किया जाता है? तो वो है डर्मेटोलॉजी, याद रख लेना डर्मेटोलॉजी। भारी जल का सामान्यतः बनता है, जो भारी जल है वो सामान्यतः समुद्री पानी से बनता है। और भारी जल का अगर सूत्र अगर आपको पूछ लिया जाता है सूत्र, तो आपको बताना है डी टू ओ। काफी बार आ जाता है भारी जल का सूत्र तो डी टू ओ होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बिजली की खपत की इकाई क्या है? तो बिजली की खपत की इकाई जो है दोस्तों वो किलोवाट घंटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, कार्बन का सबसे शुद्ध रूप क्या होता है? तो कार्बन का जो सबसे शुद्ध रूप है दोस्तों वो हीरा होता है। उसके बाद में जो होता है वो ग्रेफाइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान होता है, तो एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का जो सामान्य तापमान होता है वो सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो थी। आज की इस वीडियो में मैं 50 क्वेश्चन जो कि फटाफट आपको करवा दिया है, आपका टाइम न खराब करते हुए दोस्तों इस वीडियो को आपको अधिक से अधिक शेयर करना है, अधिक से अधिक लाइक सब्सक्राइब करना है। और दोस्तों एग्जाम के अंदर ये वीडियो आपके लिए रामबाण साबित होगी, इसलिए इस वीडियो को पूरा सुने।